आपके साथ जादतर ऐसा होगा जब आप सुन रहे हैं अपना फैवरिट गाना आपको वो याद हुज़ता है और दिन में आप उसे गाते हैं आप देख रहे हैं अपनी फैवरिट मूवी और आपको उस मूवी के सीन वल पे सिक रिए छह मैंने एक साल या पिर कहें जिंदग मत लेजे आज मैं आपको दूंगा बहतरीन टेक्निक वो टेक्निक जिसे मैं पर्सेनली यूज करता हूं पढ़ाई के लिए और यह है वन आप बैस्ट एफेक्टिव वे एक सबसे बहतरीन तरीका पढ़ने का दिस अंकित राय वेलकम तो चैनल माइन यू और आज हम जाने कि कैसे इफेक्टिव ली पढ़ा जाएं तो बैसिकली जो पढ़ाई को आप जाते हैं कि आप बहुत ही अच्छी तरह जो भी पढ़ें उसे याद रखें किसी भी चीज को जल्द से जल्द कैसे याद करें तो बैसिकली इस चीज के रिए दो स्टेप होते हैं सबसे पहरा स जिसे हम बोलते हैं इनकोडिंग यानि कि किस चीज को आप कैसे वैल बेसिकली घ्र रहे हैं दूसरी चीज कहले हैं रिटरीवल आप कितने गैप में कितने टायम इंटरवल में उसे रिपीट करते हैं ताकि वह आपको अच्छी तरह याद हो जाएं तो इसमें मैं सब से पह लोकुर देखे साल भर रहता है, कितने शाल दॉक्ट रहता है तो, लेइस सितार ने निलिए यह तो, क्या रहता है! हिंदी में अगर इसे मैं एक्जाबर के साथ आपको समझाऊं जब आप एक वीडियो देख रहे हैं तो वैल बेसिकली आपकी दो सेंसेज यानि कि वह साथ पांच हमारी सेंसेज होती हैं जो हमें हर चीज महसूस करवाती है डाटा अंदर जाता है जिनसे आँख कान नाक मुह आपको पता है लेकिन आप आखों से कर रहे हैं वीडियो में जैसे कि आप इस वीडियो को देख रहे 非常 who आखे यांख जो हैं और इस पीकर अपने कानों से सुन रहे हैं कि मैं क्या बोल रहा हूं तो ये चीज आपको ज़्यादा रहेगी किसे बजाए अगर ये Bruceыл शी और कानों से कौन एक्टर एक्ट्रेस क्या बोल रहा है यही चीज आपको लगाए लागू करनी होगी वैल जब आप इंकोडिंग करेंगे इंपूट लेंगे बुक्स पढ़ने में यानि कि आप बुक पढ़ रहे हैं बैसिकली अभी तक आप बुक कैसे पढ़ते हैं आप उन चीजों को बोल सकते हैं और इसलिए बहुत जात बहुत सारी लोगों को लगता है कि जब वो किसी चीज को बोलते है तो उन्हें अच्छी तरह याद होता है क्योंकि यहां पर बेसिकली आप अपनी दो सेंसे करने लग जाते हो अब माल लीजे मैंने बुक खोलिया और तो अगर मैं उसे सिर्फ पढ़ूँगा तो मेरी सिर्फ एक सेंस यूज हुई लेकिन अगर मैं उसे मुह से बोलूँगा तो सिंबल सी बात है मेरे कान उसे सुनेंगे और तो यॉल इंपुट टेक्नी सीम चीज आप कर सकते हैं वैल आप मान लेजे कोई साइंटिफिक है जिसके आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप उसका वैल बेसिक टॉपिक पढ़िए उसके बारे में यूट्यूब पर वीडियो भी देखिए उसके बारे में थोड़े से एक्ट भी सुनें और हो सकता है तो और यॉडियो बुक्स भी तो खेर लंबा हो जाएगा लेकिन त जाएगी क्योंकि आपने इंकोडिंग बहुत ही अच्छी तरह की है तो आपने इंपूट बहुत ही तरह कर लिया आपने डियोल मैथट का आपने इंपूट कर लिया लेकिन इसके साथ अगर आप इस सेकेंड पार्ट को यानिकि स्पेस रिट्रीवल का यूज नहीं करेंग इस नहीं तो उसका कोई फाइदा नहीं हो अगर आप इसे आपड़ रीट पीट करते आप लोकार वाता है अधक एला रकिता ही इसे एक सेमेस्टर स्थार तो आपको वन नाइट फइट बहुत ही ज़्यादा पसंद है और आपको वैल सॉख नहीं है साल पढ़ने का समिस्टर पढ़ने का आपको चाहिए सिर्फ एक वीक आपके पास एक वीक और आप चाहते हैं उसमें सब कुछ पढ़ देखे और आपको याद भी हो जाए तो इसक पर्सों को मेरा एक्जाम है और जो बुक है पूरी बुक अगर आप पढ़ सकते हैं तो बहुत ही अच्छा या फिर अगर आप कुछ स्पैसिफिक क्वेश्टिन उसमें से वैल बैसिकली जो क्वेश्टिन बैंक हम यूज करते हैं उसे पढ़ने हैं तो आप करेंगे क्या क कि वैल बैसिकली मान लिजे आपने अभी वह पूरी पढ़ी वैल बैसिकली अगर आप कुश्टिन में पढ़े तो आपको पता है तीस पैस्टिस चार्ष साथी सतर पढ़नों की बुक होती है और आप उसे पढ़ सकते हैं पूरा तो आपने पढ़ा 12 बजे आप उसे फिर पढ़े तीन बजे फिर पढ़े नौ बजे फिर सो जाए यह कोई जरुए तो ऐसे आप वैल बैसिकली आवर्स में या फिर अगर आपको कुछ क्वेस्टिस के आंसर याद करना है तो उन्हें मिनिट्स में इसके लिए एक मिनिट पांच मिनिट दस मिनिट बीस मिनिट और अगर आप वैल बैसिकली मान लेजिए कि एक लॉग इंटर्वल के बाद आप इस चीज को पढ़ रहे हैं नौ घंटे बाद और आपको याद नहीं होता है तो आपको फिर से इस प्रोसेस को रिपीट करना है और इस तरह से आप ज्यादा एफेक्टिव वैसे पढ़ेंगे इसके साथ ही आप जो की नाइट फाइट वाले परसंसे आपके रहे में एक स्पैसल टिप दे रहा हूं एक बोनस टिप इस वीडियो में आपको दे रहा हूं तीसरी चीज जो पढ़ाई में में मोश इंपॉर्टन होती है उसे बोलते है स्टेट फ्लो अप्ड़े या आप कैसे बैठ कर कहा पर पढ़ रहे हैं वह चीज आपको याद करने में बहुत ही जागा है तो एक बात याद रखिए अगर आप चाय पीते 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 पढ़ रहे हैं तो आप घलत करें कहना मैं क्या चाहता हूं कि situation जो होती है आप for example कि मुझे पसंद है पढ़ता चुइंगम घाते खाते पढ़ाए करना तो होगा क्या कि मैं अपने चुइंगम को एक्जाम में भी लेजा सकता हूं मालेजे कि मेरा brain एक state में है कि मैं चुइंगम खा रहा हूं और मैं पढ़ रह signal भेजता है कि यह same situation है और इससे याद रहने में बहुत ही ज्यादा help मिलती है तो अगर आप को ऐसी टेक्निक यूज कर रहे हैं for example चाय पीना कौफी पीना या फिर music सुनते सुनते पढ़ाए करना तो याद रखिए कि यह टेक्निक वहां पर काम नहीं आएगी तो इससे ब कोफी या फिर कुछ ऐसी चीज फॉर एक्जामपल वाटर में बीच बीच में बेसिकली आदे घंटे वाद पानी पीने जा सकता हूं तो मैं पानी पीने के वाद बिल्कुल रिप्रेस्ट उनगा जो कि मुझे पिछले 6 मैने से हैविट पड़ी है और यह बहुत ही ज्याद यानि कि सिर्फ आखों से या कालों से मत पढ़िये और उसके बाद आपको यूज करना है स्पेस रिट्रिवल आपको वैल्व से रिपीट करना है 1-3-5-9-84 जो भी आप बैसिकली स्कोर आप बनाना चाहिए और उसके बाद थर्ड टिप आप वन नाइट फाइटर्स के लि तो वैल बेसिकली यह कुछ पढ़ता है और ब्रेन इस चीज सिच्वेशन में फंच जाता है तो आप एक्जाम सेंटर में अगर आपको जिंगम ना भी ले जाले दे आप सिरु मुझ चला रहे हो तो यह बहुत ही ज़़ा हेल्प करेगा आपको इस स्पेसिफिक टॉपिक क अगर इस स्पेसिल गाले आपको जो सिर्प एक दिन में पढ़ के पहले है थे अगाले दे है आपको जाते है मुझ टॉपिकान से विडियोच कुछ पीश्च्छ तो दी मुझ करने आपको छूफेस देन में चूब एक्श्च तो पर शूब आख पास बचू आइज प्सक्